Hello students, welcome to Step Up Academy. मैं अंजलि सिंह कुशवाहा और मैं हूं आपकी Biology ट्यूटर। आज हम स्टार्ट करेंगे Class 12th के चैप्टर नंबर 7 जिसका नाम है human health and disease में एक न्यू टॉपिक को स्टार्ट जो कि होगा prevention and control of diseases. मतलब अभी तक प्रीवियसली हमने इस चैप्टर में क्या पढ़ा, हमने वेरियस पैथोजेंस पढ़े and the cause and the disease they cause. तो उसमें हमने बैक्टीरियल इन्फेक्शंस देखे, वायरल इन्फेक्शंस देखे, प्रोटोजोअन इन्फेक्शंस देखे, helminths infection and lastly fungal infections. अब जब इतने सारे इन्फेक्शंस आपने देख लिए हैं तो अब अल्टीमेटली आपके पास कुछ प्रिवेंटिव मेजर्स होना चाहिए कि कैसे आप बच सकते हैं, क्योंकि आपने एक बहुत ही फेमस ईडियम है जो आप सुनते आ रहे होंगे, क्या, prevention is better than cure. तो मतलब ये जो कोट है इतना ज़्यादा फेमस है, आपने हमेशा ही सुना होगा। तो आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे what are the preventive measures that you can adapt to avoid और टू प्रिवेंट diseases. ओके, तो चलिए बिना देरी करे शुरू करते हैं। और नंबर 1 पॉइंट है जिसमें Personal Hygiene. तो it is very very important personal hygiene, not in the aspects of diseases कि अरे नहीं आप अगर हाइजीन मेंटेन नहीं करोगे तो आप बीमार हो जाओगे, इसलिए हाइजीन मेंटेन करना है। मुझे लगता है ये रीज़न काफ़ी सेकेंडरी हो गया। प्राइमरी रीज़न Personal Hygiene को मेंटेन रखने का, आप खुद फ्रेश फील करेंगे ना, आपको खुद, अ, बेटर फील होगा। अगर आप हाइजीन मेंटेन नहीं करेंगे आपको प्रॉब्लम्स होंगी, आपको रैशेज होंगे, आपको इचिंग होगी, है ना, और आपको एक अच्छी एक गुड पॉजिटिव फीलिंग नहीं होगी। तो personal hygiene is very very important. Keep the body clean, use clean drinking water, food etcetera, clean your body daily, take bath, brush your teeth, normal जो आप बचपन से पढ़ते हुए आ रहे हैं। तो ये Class 12th में आके आपको क्यों पढ़ाया जा रहा है, अचानक से क्या हो गया? आप बोलोगे मैम ये तो हमें बचपन से पता है, क्योंकि बचपन में क्या होता है ना, छोटे होते हैं, फॉलो करते हैं ये सब चीज़ें, लेकिन बड़े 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 होते जाते हैं ना तो फिर क्या होता है कि अरे आज नहीं नहाते हैं, मतलब रिकॉर्ड सेट करते हैं। लड़कों में तो ऐसे ना कंपटीशन हो जाता है कि भाई एक दिन मैंने पंद्रह दिन, एक बार मैंने पंद्रह दिन नहीं नहाया था, तो इज इट गुड? नो। आप नहीं नहा रहे हो तो क्या होगा, आप अपनी बॉडी को क्लीन नहीं रख रहे हो तो क्या होगा, आपको फंगल इन्फेक्शन, स्किन इन्फेक्शन होने के कितने ज़्यादा चांसेस बढ़ गए, बढ़ गए ना। तो इसीलिए personal hygiene very very important for the prevention of disease. Clear? Okay, चलिए नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, Public Hygiene. अब Public Hygiene क्या होता है? Proper disposal of waste and excreta. अब public hygiene in the sense, अभी सबके यहीं पे वो कंसेप्ट हो गया होगा, सुबह सुबह एक आवाज़ आती होगी, गाड़ी वाला आया घर से कचरा निकाल। तो कचरे को मतलब जो वेस्ट है उसके डिस्पोजल को लेके गवर्नमेंट इतना ज़्यादा काम क्यों कर रही है? गीला कचरा अलग रखिए, सूखा कचरा अलग रखिए, इतना ज़्यादा एम्फेसाइज इन सब बातों पे क्यों किया जा रहा है, बताइए आप।
इन सब बातों पे इतना एम्फेसाइज इसलिए किया जा रहा है because that involves in the public hygiene. अगर वो कचरा अलग-अलग सेग्रीगेट करके घरों से कलेक्ट नहीं करेंगे तो फिर लोगों का क्या है, उन्हें तो जो भी ओपन एरिया मिला वो वहीं पे वो सारा कचरा डंप करने लगेंगे। अब गीला कचरा तो ऐसा है वो भी इकट्ठा होगा होगा, उसमें भी क्या होते हैं, उसमें कई सारे इंसेक्ट्स, कई सारे फंगस, बैक्टीरिया डेवलप होंगे। और जो सूखा कचरा है वो क्या करेगा, जैसे प्लास्टिक हो गया, पॉलीथीन्स हो गया, ये सब क्या करेगा, ये सॉइल की क्वालिटी को अफेक्ट करेगा। तो कचरा जो है वो, अब मैं ऐसे नहीं बोलूँगी जो हमारा बायोडिग्रेडेबल वेस्ट है, जो वेट वाला वेस्ट है, अब वो अच्छा होता है, उसको डिकम्पोज कर दो तो उसे कहीं भी फेंक दो, this is not any way. उसके लिए प्रॉपर डिस्पोजल मैकेनिज्म्स होने चाहिए, उसको एक प्रॉपर डंपिंग पिट में, अ, डंप करना चाहिए ताकि वो मैन्योर में कन्वर्ट हो और फिर वो हमारे काम आए। ऐसे कहीं भी आप फेंक दोगे तो वो क्या बन जाएगा, वो बैक्टीरियल ग्रोथ के लिए एक बहुत ही अच्छा एरिया बन जाएगा। तो आपको उसको ऐसे कहीं भी नहीं डालना है। ओके, तो that comes under public hygiene. Second, periodic cleaning and disinfection of water reservoirs, pools, cesspools and tanks. आप जिस भी कॉलोनी में रहते हैं वहाँ पे एक मेन, एक बहुत बड़ा वाटर रिजर्वायर टैंक होता है जिससे सभी के घरों में सप्लाई होता है पानी। ओके, अब आप खुद सोचो, अगर उस वाटर रिजर्वायर की, उस टैंक की सफाई नहीं हो रही है, ठीक है, कई साल हो गए उसकी सफाई नहीं की जा रही है, तो मतलब the entire colony is using that polluted water. और गंदा पानी पीने से क्या होगा, there are many many disease आपने पढ़ा जो कंटामिनेटेड फूड एंड वाटर से होते हैं, टाइफॉइड, कॉलेरा, है ना, डिप्थीरिया, ये सब क्या होता है, डायरिया, ये सब किसके कारण होता है, कंटामिनेटेड फूड एंड वाटर के कारण। तो अगर वहाँ पे उसकी पीरियोडिक क्लीनिंग नहीं हो रही है, मतलब वो क्या बन रही है, वो ब्रीडिंग जोन बन रही है बहुत सारे बैक्टीरियाज के लिए और सब कुछ, अ, सारे पैथोजेंस के लिए, और अल्टीमेटली वो आपको अफेक्ट करेंगे। तो उस चीज़ के लिए बचने के लिए periodic cleaning is very very important. Next point देखिए, avoid contact with infected person or their belongings to control airborne disease, and this point is specifically for airborne disease. तो कौन-कौन से होते हैं airborne disease? Airborne disease में आपने सबसे कॉमनली देखा था कॉमन कोल्ड, वायरल डिजीज है, फ्लू जिसे बोलते हो आप, इन्फ्लुएंजा, है ना। सेकेंडली आपने देखा था निमोनिया। तो ये कौन से डिजीज हैं जो ड्रॉपलेट इन्फेक्शन से, जिनका मोड ऑफ, uh, कंटामिनेशन, जिनका मोड ऑफ इन्फेक्शन क्या था, थ्रू नेजल ड्रॉपलेट्स। तो ड्रॉपलेट इन्फेक्शन या एयरबॉर्न डिजीज में स्पेशली आपको ये ध्यान रखना है कि अगर आपको सर्दी जुकाम है तो आप अपना, अपने माउथ को और नोज को कवर करके निकलें, आप मास्क पहनिए। अगर आप मास्क नहीं पहन रहे तो अपने साथ हैंकी कैरी करिए, ताकि कभी भी आपको स्नीज आ रही है, वीज आ रही है, आपको छींकना है, खांसना है, कुछ भी करना है, तो आप अपने माउथ को कवर करके वो चीज़ें करें ताकि वो ड्रॉपलेट इन्फेक्शन स्प्रेड ना हो।
और अगर आप इन्फेक्टेड नहीं हैं, आप हेल्दी पर्सन हैं, तो ये आप ध्यान रखिए कि किसी को अगर सर्दी जुकाम खांसी है तो आप उससे थोड़ा सा डिस्टेंस बना के रखें, उसे हैंडशेक अवॉइड करें, है ना, उससे हगिंग अवॉइड करें, आप उससे मतलब बात भी करें तो थोड़ा डिस्टेंस से करिए, जिसके कारण नेजल ड्रॉपलेट इन्फेक्शन जो हो रहा है, जो ड्रॉपलेट इन्फेक्शन हो रहा है, वो आप अवॉइड या प्रिवेंट कर सकते हैं। ओके, तो दोनों पॉइंट्स क्लियर हुए आपको। कौन कौन से दो पॉइंट्स आपको क्लियर हुए? Personal hygiene and public hygiene. Then public hygiene में और कुछ आप पॉइंट्स देखिए, standard practices of hygiene in public public catering. तो ये पॉइंट भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जो एज अ होल कोई कम्युनिटी जो है वो कोई एक ऑर्गेनाइजेशन है जो कुछ भी as a whole community as organise कर रही है, वहाँ भी इन्फेक्शन स्प्रेड होने के बहुत चांसेस होते हैं। तो ऐसे कम्युनिटी फंक्शंस में भी आपको चीज़ें कंट्रोल करनी है by maintaining hygiene. Control and eliminate vectors, very very important, this point is very very important. आपने को जितने मैंने डिजीज पढ़ा है, मैं बोल रही हूँ हाफ ऑफ द डिजीज है जो वेक्टर्स से फैलते थे। फैलते थे कि नहीं फैलते थे? आप अगर मलेरिया देख लीजिए, आप डेंगू देख लीजिए, आप चिकनगुनिया देख लीजिए, देन उसके बाद में आपने क्या पढ़ा था, आपने फाइलेरियासिस पढ़ा था। तो ये सारी बीमारियां कैसे फैल रही थी? आ, आपने पढ़ा था ना सारे एलिफेंटियासिस वगैरह, तो सारी बीमारियां फैल कैसे रही थी? आपने बहुत अच्छे से देखा वेक्टर्स के थ्रू। और वेक्टर्स में मेनली मॉस्किटो, किसी में कौन सी फीमेल एनोफिलीज, किसी में फीमेल क्यूलेक्स, किसी में फीमेल एडीज इजिप्टी। तो आपने अलग-अलग डिजीज़ के लिए देखा कि जनरली उसके लिए वेक्टर्स रिस्पॉन्सिबल है जो उसको फैला रहे हैं, है ना। तो अब आपको क्या प्रिवेंट करना है, आपको वेक्टर को रोक देना है ना, तो बीमारी भी अपने आप रुक जाएगी। अगर आप वेक्टर को नहीं रोकोगे तो बीमारी भी फैलती रहेगी, है ना। तो वेक्टर्स की पॉपुलेशन को कंट्रोल करना बहुत बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और ये किसके अंदर आता है? It falls under public hygiene. तो Public Hygiene में क्या कैसे आ जाएगा कंट्रोलिंग ऑफ वेक्टर्स कि देखिए कहीं पे भी वाटर अगर स्टेगनेंट वाटर है, पानी इकट्ठा हुआ है, उसे इकट्ठा नहीं होने दीजिए। अगर इकट्ठा हो भी गया तो put some oil into it, जिसके कारण वो ब्रीडिंग जोन ना बने मॉस्किटोज के लिए। ओके, और उसके बाद में अगर आप अपने घर में हैं या कहीं भी, मतलब अगर एक कॉमन कॉलोनी है, उसका एक वाटर कॉमन टैंक है, रिजर्वायर टैंक, उसमें आप ध्यान दीजिए कि कहीं उसमें मॉस्किटो के लार्वा तो नहीं डेवलप हो रहे हैं। तो इस तरीके से आप वेक्टर्स को एलिमिनेट करके कई सारी डिजीज़ को प्रिवेंट कर सकते हैं। अभी एट प्रेजेंट, बिल्कुल अभी हाल फिलहाल की कंडीशन में आपको ये बता रही हूँ, हाफ ऑफ द पॉपुले-, हाफ तो नहीं बोलना चाहिए, but maximum population is suffering from dengue and malaria. अभी जितने भी केसेस हॉस्पिटल्स के ओपीडी में आपको मिल रहे हैं, they are generally of dengue and malaria, जिसमें लोगों को बहुत ज़्यादा फीवर आता है या तो बहुत ज़ोर से ठंड लगने लगती है, और जब उनका टेस्ट हो रहा है, उन पर टेस्ट रन कर रहे हैं, तो उससे हमें अल्टीमेटली पता चल रहा है, क्या पता चल रहा है कि they are suffering from dengue और मलेरिया।
तो अभी ऐसा क्या हो गया अचानक से इस सीजन में कि डेंगू और मलेरिया इतने जोर से फैल गया? बस बारिश का मौसम चल रहा है। बारिश का मौसम है तो क्या हो रहा है? बारिश का मौसम है तो जगह जगह पानी इकट्ठा हो रहा है। पानी इकट्ठा होना मतलब स्टेगनेंट वाटर टैंक पूल्स बनते जा रहे हैं, पानी इकट्ठा होता जा रहा है। और कहीं भी अगर स्टेगनेंट वाटर होता है तो it is the best breeding zone for mosquitoes. Mosquitoes वहाँ पे उगने के लिए, ग्रो करने के लिए, उगने के लिए नहीं, वहाँ पे रिप्रोड्यूस करने के लिए, ग्रो करने के लिए, मतलब मॉस्किटोज के लिए मोस्ट सूटेबल प्लेस होता है। तो मॉस्किटोज बढ़ गए हैं। क्या बढ़ गया है? मॉस्किटोज। किसका नंबर बढ़ गया है? वेक्टर्स का। और जब वेक्टर्स का नंबर बढ़ा इतनी जोर से तो आप देखो डिजीज पे अल्टीमेटली कितनी ज़्यादा कम्युनिटी में बढ़ती जा रही है। सब लोग ऑलमोस्ट, मैं तो अभी आज के केस में ऐसा हो गया, मैं हर किसी फिफ्थ टू टेंथ पर्सन जिससे मिल रही हूँ उसको डेंगू या मलेरिया हो रहा है। तो आपको प्रिवेंशन पे ध्यान देना है कि आप कैसे चीज़ों को रोक सकें। तो आपको किसको एलिमिनेट करना है? वेक्टर्स को आपको एलिमिनेट करना है। अब उसके बाद में control and elimination of vectors में क्या वेक्टर्स को कैसे कंट्रोल कर सकते हैं, कैसे एलिमिनेट कर सकते हैं, there are some point. Number one, avoid stagnation of water. तो स्टेगनेशन ऑफ वाटर का क्या मतलब होता है? पानी को इकट्ठा या जमने नहीं देना है। आपने बहुत पहले एक टेलीविजन पे एक ऐड आता था, पता नहीं आप लोगों ने सुना है कि नहीं सुना, उसमें यही वो चीज़ एक्सप्लेन करते थे, घड़े में, टायर में, कूलर में, तो इन सब में पानी इकट्ठा होता है, तो उसको इकट्ठा नहीं होने देना है, उसकी टाइम टू टाइम क्लीनिंग करनी है, पानी को इकट्ठा नहीं होने देना है। क्यों? क्योंकि अगर पानी इकट्ठा होगा तो उसमें कौन ब्रीड करेंगे, उसमें कौन ग्रो करेंगे, उसमें मॉस्किटोज ग्रो करेंगे। तो हमने जो Public Hygiene में अभी एक पॉइंट डिस्कस करा कि कंट्रोलिंग ऑफ वेक्टर्स, तो अब हम देख रहे हैं कि वेक्टर्स को कंट्रोल कैसे कर सकते हैं। तो उसमें नंबर वन पॉइंट आ जाता है अवॉइड स्टेगनेशन ऑफ वाटर। और स्टेगनेशन का मतलब पानी को इकट्ठा बिल्कुल भी नहीं होने देना है। Is that clear my dear students? Okay, second point देखते हैं, regular cleaning of household cooler. तो कूलर्स हम जब भी यूज़ करते हैं तो कूलर्स में क्या होता है, आपने पानी एक बार फिल करा, फिर ख़त्म हो गया, फिर आपने फिल किया, फिल किया, आप डेली उसको पूरा पानी हटा के फिर नहीं डालते हो। सम वॉट अगर इस लेवल तक पानी आ गया जो मार्क रहता है कूलर में, आप उसके बाद उसको फिर से रिफिल कर देते हो, है ना। तो इसके कारण हो क्या रहा है, वो पानी इकट्ठा है एक ही जगह पे, अगेन स्टेगनेशन हो रहा है, तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं कि मॉस्किटो डेवलप हो जाते हैं, जनरली हो ही जाते हैं। तो इसीलिए जो हाउस होल्ड कूलर होते हैं उनकी हर 15 डेज में या हर वीक में एक बार क्लीनिंग कर देनी चाहिए। क्लीनिंग से क्या होगा, इफ अगर उसमें मॉस्किटो के लार्वा प्रेजेंट भी होंगे तो आपने क्लीनिंग करी, उससे वो सारे साफ हो जाएंगे, आगे बात समझ, हट जाएंगे तो मॉस्किटो डेवलप नहीं होगा। क्लियर? ओके।
नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, यूज ऑफ मॉस्किटो नेट्स। अब अगर मच्छर हैं, चलो ठीक है आप नहीं कर पाए, आपने पानी नहीं ध्यान दिया, पानी इकट्ठा हो गया था, अब उसमें मच्छर भी पैदा हो गए, सब कुछ हो गया, अब क्या करें? तो अब आप ये कर सकते हैं ना, आप मॉस्किटो नेट्स यूज़ करिए। मच्छर जनरली कब काटते हैं? रात को आप सो गए हो, आपकी बॉडी नॉर्मल मूवमेंट में आप चल फिर रहे हो, काम करो, मच्छर आपको नहीं काटेंगे। मच्छर आपको तब काटते हैं जब आप एक जगह बैठ जाते हो और या फिर आप सोते हो। तो आप जब सो रहे हो तो क्या करो, आप मॉस्किटो नेट यूज़ करो। मॉस्किटो नेट के अंदर आप कैसे रहोगे? प्रोटेक्टेड रहोगे, मच्छर आपको नहीं काटेगा, ठीक है। और मच्छर आपको नहीं काटेगा तो इन्फेक्शन नहीं फैलेगा, है ना। तो आपको this is one point to control, uh, uh, to control vectors. Next point, introduce larvivorous fishes like gambusia in ponds. अब ये वाला पॉइंट काफ़ी अच्छा है। क्या कैसे अच्छा है वेक्टर्स को कंट्रोल करने के लिए पॉइंट, कि अगर कोई पॉन्ड है, अब पॉन्ड को तो आप खाली नहीं कर दोगे ना, pond is also stagnant water, इकट्ठा ही है ना पॉन्ड में भी पानी, अब उसमें भी तो मच्छर डेवलप हो रहे हैं। तो उसमें क्या करते हैं हम, ऐसी फिशेस को उस पॉन्ड में इंट्रोड्यूस कर देते हैं, उस पॉन्ड में डाल देते हैं जो क्या खाती हैं, जो मॉस्किटो के लार्वा पर फीड करती हैं। अगर उस पॉन्ड में मॉस्किटो के लार्वा हुए तो ये जो फिश है जिसका नाम गैम्बूजिया है, क्या नाम है इस फिश का नाम? Gambusia. That gambusia named fish will consume, will eat all the larva of the mosquito. So this gambusia is also known as larvivorous fish. What it is known as? Larvivorous fish. Larvivorous मतलब the one who feeds on larva of the mosquito. जो मॉस्किटो के लार्वा पर फीड करती है वो कहलाएगी लार्वीवोरस फिश। क्लियर? ओके, कोई भी डाउट? तो आपने अभी कुछ प्रिवेंटिव मेजर्स देखे कि how you can control the population of vectors. उसमें एक और पॉइंट्स आप ऐड करिए, spraying insecticide and ditches, drainage and swamps. अगर कहीं पे डेवलप हो भी गए हैं तो there are many many insecticides, जैसे हिट आता है ना, हिट काला हिट, लाल हिट, और उसके बाद में ऑल आउट, देन, अ, अ, मतलब बहुत सारी चीज़ें अवेलेबल है मार्केट में to control the population of vectors, specially mosquitoes and cockroaches. तो आप वो सब यूज़ करिए, इंसेक्टिसाइड्स ये सब उस पर स्प्रे करिए ताकि अल्टीमेटली वेक्टर्स जो हैं मॉस्किटोज या कॉकरोचेस उनका नंबर कम हो, वो ख़त्म हो। अगर क्योंकि उनका नंबर बढ़ रहा है तो इट इज़ नॉट गुड। अगर उन वेक्टर्स का नंबर बढ़ रहा है तो अल्टीमेटली इसका ये इंडिकेशन है कि डिजीज़ भी इंक्रीज होगा। Provide doors and windows with wire mesh. अब आपके घर में जो, अ, डोर्स हैं, जो मेन डोर्स हैं, जितने भी एंट्री एग्जिट के पॉइंट है जहाँ से मॉस्किटोज आ सकते हैं, उस पर आप वायर मैश को यूज़ करिए। बोलते हैं ना जाली वाला गेट लगवा लिया, मच्छर बहुत आते थे, सुना होगा, मतलब ये बातें ऐसे बहुत कॉमन होती हैं। तो वायर मैश यूज़ करिए जिसके कारण मच्छर आपके घर में, जहाँ आप मेन एरिया जहाँ पे आप रहते हो वहाँ पे एंटर ही ना हो पाए। ओके, तो wire mesh on doors and windows is also one such solution.
Then vaccines and immunization help to control diseases like smallpox, polio, diphtheria, pneumonia and tetanus. Drugs like antibiotics also help to treat infectious diseases. अब जो हमने इतने सारे infectious disease पढ़ लिए, उनका prevention भी पढ़ लिया। अब अगर किसी को डिजीज़ हो गया है तो आप उसको कैसे कंट्रोल करोगे? तो कंट्रोल करने के लिए आपके पास दो तीन ऑप्शंस हैं। वैक्सीन्स, इम्यूनाइजेशन जो आप अभी हम आगे डिस्कस करने वाले हैं, एंड देन ड्रग्स। उसके बाद क्या अवेलेबल है? ड्रग्स। ड्रग्स मतलब दवाइयाँ, ठीक है, दवाइयाँ। ड्रग्स मतलब क्या होता है? दवाइयाँ। तो अगर बीमार हो भी गए, आपने ये डिजीज़ पढ़ लिए, आपने प्रिवेंटिव मेजर्स पढ़ लिए, अब लेकिन तब भी हमने प्रिवेंटिव मेजर्स भी लिए थे, हमने बहुत ज़्यादा खुद को संभाल के रखा था, लेकिन तब भी हम कभी निकल गए बाहर और हमें किसी फीमेल एनोफिलीज ने काट लिया और हमें मलेरिया हो गया, अब क्या करेंगे? तो डिजीज़ को कंट्रोल करने के लिए, उनसे बचने के लिए हमारे पास क्या अवेलेबल है? वी हैव ड्रग्स, जिसमें मेनली एंटीबायोटिक्स आती हैं, जिससे इन्फेक्शन को हम लोग ठीक कर सकते हैं, and then vaccines and immunization, जो एक अर्ली एज पे as a preventive measure. Vaccines and immunization यहाँ पे क्यों मेंशन है? क्योंकि vaccine is a preventive measure. क्या होता है वैक्सीन, क्या होता है वो आपको आगे समझ में आ जाएगा, लेकिन अभी के लेवल पे आप ध्यान रखो, जो आपको बचपन में मम्मी बोलती है ना कि अरे हाँ, आपने सुना होगा अगर छोटे बेबीज़ हैं आपके आसपास में, तो आपने देखा होगा कि अरे इनका vaccination है, अभी सिक्स मंथ्स वाला vaccination है, अब नाइन मंथ्स वाला vaccination है, थ्री मंथ्स में vaccination है। अलग अलग मंथ्स में जैसे जैसे बेबी ग्रो करता है उसको अलग अलग vaccination दिए जाते हैं। तो vaccination is also sort of क्या, preventive measure to control diseases, कि डिजीज़ आगे जाके ना हो पहले ही, इसलिए पहले ही उसको क्या करवा रहे हैं, उसकी वैक्सीन हम उसको दे दे रहे हैं। ओके, ठीक है, तो that is all for today. आज की वीडियो में हमने डिस्कस करें क्या, preventive measures for controlling disease. तो अगर आपको कोई भी डाउट होता है तो अपने डाउट्स कमेंट section में पूछ सकते हैं। बाकी वीडियो अगर पसंद आई है तो वीडियो को जल्दी से कर दीजिएगा लाइक और step up academy को कर लीजिएगा subscribe. Thank you and keep watching.